दोस्तों जैसे जैसे दुनिया तरक्की कर रही है वैसे ही जानवरों को पालने में भी नए नए तरीके इस्तमाल किये जा रहे हैं और कई तरह के modern tools और machinery इस्तमाल की जा रही हैं और ऐसे ही कुछ machinery आज हम आपको दिखाएंगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की हम तो घाय को बाबने को मिल्को मैक्स जी जाते पहले ये मशीन गाय को अपने अंदर मजबूती से पकडर लेती है Test ब्रश गाये के थनों को बड़े अच्छे से धोता है और फिर इसके बाद ब्रश के साथ लगे पंप गाये के थनों को लेजर शुआओं से ढोंड कर इससे चिपक जाते हैं और फिर दूद निकालना शुरू कर देते हैं जो के एक कंटेनर में स्टोर होता जाता है मशीन में दूद की मिकदार सेट कर दी जाती है तो पंप उतना ही दूद निकालता है इससे ज़्यादा या कम नहीं निकालता फिर जब कंटेनर भर जाता है तो पंप थनों को छोड़ देता है और फिर ये मशीन अगली गाय को पकड़ लेती है और बिल्कुल इसी तरीके से दूद निकालती है ये मशीन काफी फाइदे मन्द है लेकिन काफी महंगी भी है दोस्तो जिस तरह इंसान अपनी सफाई रखता है इसी तरह गायों की भी सफाई रखना पड़ती है क्योंके इनके हाथ नहीं होते इसलिए इनसान को इनकी सफाई रखना पड़ती है और इनके नाखुन भी काटने पड़ते है अगर गाय की पैर को पकड़ा जाए तो पकड़ने नहीं देती इसलिए ये मशीन बनाई गई है जिसमें गाय को एक प्रेक ब्रैकिट में पाउं को पकड़ लिया जाता है इसके बाद आदमी एक मशीन से गाय के नाखुनों को रगड़ कर साफ कर देता है इस सारे अमल में गाय को जरा भी तकलिफ नहीं होती इसके बाद गाय को आगे भेजा जाता है जहां गाय को एक चेंबर में से गुजारा जाता है जिसमें बड़े बड़े शावर लगे होते हैं और गाय गुजरते हुए नहा लेती है और साफ सुतरी होकर बाहर निकल जाती है दोस्तों गाय के पास तो कोई हाथ नहीं है और जब खुजली होती है तो इसके लिए भी फॉर्म में इंतजाम किया जाता है कुछ इस तरह की मशीन जिस पर ब्रश लगे होते हैं और घूमते हैं तो गाय इन पर जाकर अच्छे से खुजली दूर कर लेती है और बहत सुकून महसूस करती है और आप इसे गाय का हाथ भी कह सकते हैं दोस्तो गाय के सहसत इसकी जगा की भी सफाई रखना पड़ती है और अगर गाये जएदा हैं तो इनके गोबर और पिशाव को साफ करना इंसान के बस की बात नहीं होती तो इसके लिए एक कमपनी ने मशीन बनाई है इस कमपनी का नाम है GEA Farming Company जिसने मोटरन फार्मिंग के लिए कई सारी मशीनरी बनाई है अब ज़र इस मशीन को देखें इसके आगे लगे बलेट फार्म में फैली हुई गंदगी को अरामते साफ कर देते हैं और नाली में डालते जाते हैं ये गायों के नीचे से भी गोबर और पिशाब निकाल लेती है और इसको एक ट्रक के आगे भी लगाया जाता है जिससे गंदगी साफ हो जाती है और साफ होकर ट्रक में लगे टैंक में जमा होती जाती है ये मशीन फार्म के हर कोने से गंदगी निकाल लेती है तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही उमीद करता हूँ दोस्तो आपको ये वीडियो पसंद दी होगी ऐसे इन्फरमेटिव और इंटरस्ट यूट देखते रहने के लिए अगर आपको हमारी वीडियो पसंद दी तो इसे लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलें ठैंक्स वर वाचिंग